आज का practical है DNA isolation. रिक्वायरमेंट आप देख लीजिए स्क्रीन पर गिवन है। ग्लास या beaker, Vim bar, detergent, sieve, spoon, knife and banana, water and tablespoon salt and ice. Practical आपने सारा इस समय देख ली रिक्वायरमेंट। आज हम DNA isolate करने वाले हैं। DNA isolate कई तरीक़ों से किया जा सकता है, पर आज हम जो करने वाले हैं वो बनाना से करने वाले हैं। तो गाइस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को तुरंत सब्सक्राइब करें। अब आपको बैक टू बैक वीडियो आने वाले हैं। सबसे पहले क्या करना है, आप देख पा रहे हैं स्क्रीन पे आपको बनाना को पील कर लेना है। बनाना को बढ़िया से छील लीजिए। अब क्या करना है, बनाना लेने के बाद में आपको नाइफ़ की मदद से इनके छोटे छोटे पीस आपको कर देना है। हम practical के सेशंस के अंदर सारे practical डालने वाले हैं। हमारा एक ही विज़न है, ई लर्निंग practical यूनिवर्सिटी। तो आप सपोर्ट ज़रूर करें और सब्सक्राइब ज़रूर करें। चलिए अपन ने बनाना काट लिए हैं। अब बारी हमारे पास में है कि इन बनाना को पानी में भिगो के रखना है। तो आपके पास जो, अगर आप लैब में करना चाहते हैं तो आप बीकर की हेल्प लें। अगर आप लैब में नहीं करना चाहते हैं, आप घर पे कर रहे हैं, तो आपके हाउस होल्ड मटेरियल, आपके पास अगर ग्लास वगैरह हैं बहुत बेहतर है। अगर ट्रांसपेरेंट हो तो और भी बढ़िया, आप चीज़ों को प्रॉपर देख पाओगे। देख पा रहे हैं स्क्रीन के अंदर आप लोग क्या करना है, बहुत सिंपल से आपने जो बनाना आपने काटे थे वो उसको आपको ग्लास में या पानी में डाल के थोड़ी देर के लिए भिगोने के लिए छोड़ देना है। थोड़ी एडिटिंग में स्लो मोशन दिया गया है तो बिल्कुल बोर ना हुई है। चलिए अब अपन क्या करना है कि हमें अब थोड़ा सा नमक लेना है। सॉल्ट आप लोग ले लीजिए ग्लास के अंदर, इसको आप अच्छे से पानी से भर दीजिए और बढ़िया से इसको मिक्स करना है। हम यहाँ पे सॉल्ट ले रहे हैं और पानी को अपन मिक्स कर रहे हैं। अब क्या करना है आपको, इसके अंदर आपके पास जो detergent है, जो बर्तन धोने का जो होता है ना detergent, वो आप ले सकते हो। वो नहीं है तो बॉस कुछ भी नहीं, आपके पास में जो नहाने की जो शैम्पू की जो पूड़ी होती है वो शैम्पू भी आप ले सकते हो। बढ़िया से मिक्स करें, बढ़िया से सॉल्यूशन प्रिपेयर करें, क्योंकि ये सॉल्यूशन ही हमारा बहुत काम का है। अब आपने जो बनाना रखे थे वो बनाना को और इस detergent के सॉल्यूशन को मिक्स कर लें। एक बर्तन के अंदर इनको ले लें और बढ़िया से इनको जो है आपको स्क्वैश करना है, क्रश करना है, इनको तोड़ना है। भाई देखो आपको स्क्रीन पे दिख रहा है, मैं तो ये भाई क्रशर से या जो आपके पास स्क्वैशर इससे मैं इसको मिक्स करूँगा, पर अल्टीमेटली आप उसको हाथ से ही कर सकते हो तो बहुत ही बढ़िया। आपके पास में दूसरा कुछ भी अगर आपके पास में मशीन, ब्लेंडिंग मशीन है तो ब्लेंडिंग मशीन की हेल्प लें। अब क्या करें, अगर ये बढ़िया से स्मूथ हो जाए, एकदम चिकना हो जाए, बढ़िया सॉल्यूशन बन जाए, तो आपके पास जो छलनी है ना, सीव है, इसकी हेल्प से इसको छानें।
छान लिया, ऊपर का सुपरनेंट को अलग कर ले। सुपरनेंट में सॉलिड सब्सटेंस है, वो हमारे काम के नहीं है। हमारा काम है नीचे का फिल्ट्रेट, जो नीचे जो है ना फिल्ट्रेट हो चुका है वो हमें लेना है। चलिए अब अगली प्रिपरेशन की बात करें तो अपन को क्या है, अपने पास में जुगाड़ में पास अल्कोहल तो नहीं है, तो हमारे पास बेस्ट है जुगाड़ में सैनिटाइज़र। आप सैनिटाइज़र को ले लीजिए, आपके पास जो अगर बर्फ़ अवेलेबल है तो बर्फ़ ले लीजिए, नहीं तो आप उसे ठंडा फ्रिज में रख के करना, फ्रिज में ठंडा करके रख लीजिए, जो आपको बेस्ट लगे। हमारे पास बर्फ़ है, हम बर्फ़ की मदद से हमारे पास जो सैनिटाइज़र है उसे अपन ले रहे हैं यहाँ पे और बढ़िया से इसे अपन क्या कर रहे हैं, मिक्स कर रहे हैं। देख लीजिए आपके पास दो चीज़ें फाइनली आ चुकी है। सर अपन ने जो detergent का सॉल्यूशन क्यों लिया था आपको बता दूं मैं, detergent इसलिए लिया था कि वो उसमें बढ़िया से ब्लेंडिंग करने पर क्या सेल वॉल टूट जाएगी। अब आप जो देख पा रहे हैं स्क्रीन पे फाइनली अपन ने अल्कोहल किया, अल्कोहल ने क्या कि फेस को डिफ्रेंशिएट कर लिया। अब डीएनए को एक्सट्रैक्ट कर सकते हो, ऊपर जो दिखेगा आपको अल्कोहल डालते दो लेयर क्लियरली नजर आएगी। अब उसमें से बीच में आप जो देखोगे ना, आपके पास में अगर कोई स्पूलिंग मटेरियल है तो आप उसे डीएनए ISOLATE कर सकते हो। मैंने वापस सारी रिक्वायरमेंट है आपको स्क्रीन पे, एक बार अगर आप प्रॉपर वे में प्रॉपर मेथड आप चाहते हैं तो मैंने स्क्रीन पर सारा प्रॉपर मेथड भी आपको दे दिया है। गाइड्स, बहुत मेहनत लगती है चीज़ों को शूट करने में, मैं घर को ही लैब बना रहा हूँ धीमे धीमे, तो आपका प्यार बहुत ज़रूरी है। तो चैनल को ज़रूर लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, सारे बच्चों तक वीडियो को भेजें। Thank you. जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर।